Hello friends, welcome to all of you on my YouTube channel Sarkari Bharat. So guys, इस video के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं DRDO MTS की एग्ज़ाम डेट के बारे में। बहुत सारे स्टूडेंट्स का क्वेश्चन आ रहा था कमेंट बॉक्स में, बहुत सारे स्टूडेंट लिख रहे थे, व्हाट्सअप के थ्रू भी लिख रहे थे कि सर DRDO MTS की Pariksha tithi क्या है आखिरकार और क्यों इसमें लाखों स्टूडेंट फेल हो जाते हैं, इसका कारण क्या है, आपके पास कितने दिन का समय बचा है, 35 दिन का ही समय क्यों बचा है, इन सभी बातों पर डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। आप सभी को बता दूं, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। सब्सक्राइब करने का भी आपको कारण बताऊंगा क्यों सब्सक्राइब करना है आपको, ताकि आपको एक बहुत अच्छा बेनिफिट इससे मिल सके। तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ओके। सबसे पहले डिस्कस करने वाले हैं, एक छोटी सी न्यूज़ भी देनी थी आपको। देखिए, आपकी जो क्लासेस स्टार्ट होने वाली थी वो क्लास होने वाली थी आज से, यानी कि 25 अक्टूबर से। मैंने आपसे बोला था कि 25 अक्टूबर से आपके लिए DRDO MTS की क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। ड्यू टू सम रीजंस, कुछ कारण थे। कारण क्या था कि जो मेरा स्टूडियो है उसमें क्या हो रही है, पुट्टी हो रही है, पुट्टी वगैरह सफ़ेदी वगैरह हो रही है, तो वहाँ पर मैं आपके लिए वीडियोस नहीं बना पा रहा हूँ। तो 4-5 दिन ये चलेगी, तो लगभग ये महीना मेरा चला जाएगा। इस महीने के बाद यानी कि 5 अक्टूबर से, 5 अक्टूबर से आपके लिए, 5 अक्टूबर से आप सभी के लिए क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। किसके लिए? DRDO MTS की स्टूडेंट्स के लिए। जो स्टूडेंट DRDO MTS की तैयारी करना चाहते हैं, बहुत अच्छे बहुत अच्छे से तैयारी करना चाहते हैं, सीरियस स्टूडेंट है जिन्होंने फॉर्म डालकर अब उनको सिलेक्शन लेना ही लेना है, उन स्टूडेंट्स के लिए 5 अक्टूबर से क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं। इसमें जो क्लास स्टार्ट होंगी यूट्यूब पर ही होंगी, इसी चैनल पर होंगी, इसी वजह से बोल रहा हूँ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ओके। तो उसमें मैथ्स, रीजनिंग और जीके जीएस का पोर्शन स्टार्ट करने जा रहे हैं। एक और बात आ रही थी कि टायर 2 में इंग्लिश पूछी जाएगी, तो इंग्लिश की क्लासेस भी क्या नए टीचर से स्टार्ट करवाई जाए, तो आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, ओके। तो 5 अक्टूबर से आपके लिए मैथ्स, रीजनिंग और जीके की क्लासेस स्टार्ट होने वाली है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब बात करते हैं एग्ज़ाम डेट के बारे में। बहुत सारे स्टूडेंट, बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि जो आपकी एग्ज़ाम डेट है, उन्होंने तो ये भी घोषित कर दिया था कि भाई 25 अक्टूबर से आपके Pariksha tithi स्टार्ट हो जाएगी, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। मैंने आपसे पहले भी बोला था कि अक्टूबर में तो आपकी एग्ज़ाम होने की संभावना बिल्कुल भी कतई नहीं है, मैंने शुरुआत में ही बोल दिया था, लेकिन बहुत से लोग बोल रहे थे, लेकिन उसको छोड़कर मैं अपनी बात करता हूँ। मैंने जो बोला था मैं उसी बात पर टिका हुआ हूँ। मैंने बोला था जो आपका एसएससी के एग्जाम्स चल रहे हैं, एसएससी के एग्जाम चल रहे हैं, अब देखिए सीएचएसएल का कल पेपर और है लास्ट 26 अक्टूबर को। उसके बाद आपका जो एसएससी जेई के पेपर स्टार्ट हो जाएंगे, एसएससी जेई का। उसके बाद एसएससी सिलेक्शन पोस्ट 8 के लिए पेपर स्टार्ट हो जाएगा, एसएससी सिलेक्शन पोस्ट 8 वाला भी पेपर स्टार्ट हो जाएगा। एसएससी सीजीएल टायर 2 का जो एग्ज़ाम है आ, वो भी होना है। तो ये सभी के सभी एग्जाम्स आपके अगर देखे जाएँ तो नवंबर मिड तक, नवंबर मिड तक हाँ ट्वेंटी नवंबर तक लगभग ख़त्म हो जाएंगे सारे के सारे एग्जाम्स। अब बात करें कि आगे कब, आ, आगे की बात करें तो आगे दिसंबर में यानी कि 15 से 20 दिसंबर के बीच में आपके रेलवे एनटीपीसी और ग्रुप डी के पेपर भी स्टार्ट हो जाएंगे, तो वो भी आपके पेपर होने हैं, यानी कि रेलवे एग्ज़ाम कराएगा मिड दिसंबर से। और जो सी एसएससी के पेपर हैं ये आपके कब ख़त्म होंगे, तो ये ख़त्म होंगे मिड नवंबर में। तो अब आपके पास जो समय बचता है DRDO के स्टूडेंट्स के लिए लगभग 42 लाख प्लस स्टूडेंट है, तो इन स्टूडेंट्स का जो एग्ज़ाम है ये भी एक बहुत बड़ी चुनौती है। तो ये परीक्षा कब होने के चांसेस हैं, आपको क्लियर कट स्पष्ट बता दूं कि ये जो आपकी परीक्षाएं हैं लगभग लगभग 20 से 25 नवंबर के बीच में स्टार्ट होने की संभावना है। आपके जो एडमिट कार्ड हैं, अब मान लीजिए 25 नवंबर के करीब से, 25 नवंबर के करीब से आपकी एग्ज़ाम, जो एग्ज़ाम्स हैं वो लगभग स्टार्ट हो सकते हैं। ये कितना परसेंट है, 95% चांसेस हैं आपके जो नवंबर का लास्ट वीक है, नवंबर का लास्ट वीक है, यही काम, यही जो टा, टाइम है वो खाली बच रहा है, तो यहाँ आपकी परीक्षा हो सकती है। अब आपके जो जो एडमिट कार्ड है वो कब से आ सकते हैं, तो 15 दिन पहले आपके एडमिट कार्ड जारी कर दिए जाएंगे, ऐसा बोला जा रहा है। तो ये जो आपके एडमिट कार्ड है ये कब आएंगे, तो लगभग लगभग 10 नवंबर के करीब आपके 10 या 15 नवंबर के बीच में आपके एडमिट कार्ड भी जारी होने के चांसेस हैं। ओके, तो ये तो क्लियर कट है कि अब आपके पास जो समय बचा है लगभग 30 से 35 दिन का समय ही बचा है, इसमें ज़्यादा समय नहीं है। और लाखों स्टूडेंट इसमें फेल भी हो जाते हैं। फेल होने का सीधा सीधा कारण है फॉर्म तो भर दिया लेकिन उसकी तैयारी नहीं कर रहे हैं। तो हम आपके लिए क्रैश कोर्स लेके आ रहे हैं, 5 अक्टूबर से ये क्रैश कोर्स स्टार्ट होने वाला है, इसी चैनल पर होगा, बिल्कुल फ्री होगा, डेली पीडीएफ मिलेगी, डेली पीडीएफ मिलेगी आपको। ओके, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और आपको एग्जाम डेट तो क्लियर हो ही गई होगी आपका नवंबर लास्ट वीक से और दिसंबर की स्टार्टिंग के लगभग 10 दिसंबर तक ही आपके एग्ज़ाम होने की संभावना है। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और मिलते हैं 5 अक्टूबर को फिर से DRDO वाले स्टूडेंट्स के साथ। Thank you for watching this video.